Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे UPSSSC JE 2016 and JE 2018 exam date को लेकर बात करेंगे। आगे बात करेंगे UPSSSC JE UPPSC AE विज्ञापन कब जारी होगा, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो देख लेते हैं, इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो देख लेते हैं, इसमें कहा गया है जल निगम में ए और जेई समेत 840 पदों पर शुरू होंगी भर्ती। 840 पदों पर भर्ती शुरू होगी। आगे देख लेते हैं, कर्मचारियों को दिसंबर माह तक वेतन दिया गया है। तो आगे देख लेते हैं, आगे इसमें कहा गया है जल निगम में तकनीकी स्टाफ की बड़ी कमी को दूर करने की कवायद शुरू हो गई है। अभियंताओं के 740 व लिपिक संवर्ग के 100 पदों पर भर्ती के लिए शासन को प्रस्ताव भेजा गया। यह भर्तियां उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग व उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगी। तो इसको आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं, लंबित 4 भर्तियों में भी मिलेगा आर्थिक आरक्षण। 2 भर्तियां 4 वर्ष, बाकी 2 लंबित थी 2 वर्ष से। आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों को 10% आरक्षण, तो आरक्षण मिलेगा। तो ये भर्तियां हैं, इसको देख लेते हैं। इन भर्तियों को आगे बढ़ा सकेगा आयोग। तो सम्मिलित तकनीकी सेवा 2016, सम्मिलित अवर अभियंता 2016 और सम्मिलित अवर सम्मिलित अवर अभियंता 2018 और राज्य कृषि उत्पादन MandiParishad 2018। तो इसमें कहा गया है प्रदेश सरकार ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में दो, दो से चार वर्ष से लंबित 4 भर्तियों में आरक्षण का पेच सुलझा दिया है। तय हुआ है कि 1 फरवरी 2019 तक जो परीक्षा आयोजित नहीं हो सकी उनमें भी आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों तो ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों को 10% आरक्षण का लाभ दिया जाए। अड़चन खत्म होने के बाद आयोग इन भर्तियों को आगे बढ़ा सकेगा। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, इसे आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो जल्दी इन भर्तियों के विज्ञापन जारी किए जाएंगे। सभी स्टूडेंट तैयारी में लग जाएं, क्योंकि विज्ञापन जारी होने के बाद जल्दी इन भर्तियों के एग्जाम कराए जाएंगे। तो इसको आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और आगे देख लेते हैं, इन भर्तियों के बारे में आपने देख लिया है। तो इन भर्तियों का रास्ता साफ हो गया है। अप्रैल के महीने में एजेंसी तय कर ली जाएगी। अब इन भर्तियों में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। एजेंसी तय होने के बाद तो एजेंसी तय हो जाएगी, उसके 15-20 दिन बाद एग्जाम शुरू करा दिए जाएंगे। जून जुलाई से एग्जाम शुरू हो जाएंगे, लेकिन कुछ स्टूडेंट ईडब्ल्यूएस के मैटर को लेकर कोर्ट भी जा सकते हैं। तो इसको आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।